दोस्तों, गाय को हमारे देश में माता माना जाता है और इसका दूध केवल दूध नहीं बल्कि अमृत होता है, जो कि बच्चों के विकास में मदद करता है। यही कारण है कि भारत दुनिया में सबसे ज्यादा दूध उत्पादन करता है। वेल तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे गायों से मिलवाने जा रहे हैं जो सबसे ज्यादा दूध देती हैं। इस लिस्ट में सबसे पहले आती हैं gir gaye. दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि इस गाय की उत्पत्ति गुजरात में हुई। ये भारत की सबसे ज्यादा दूध देने वाली गायों में से एक है। आपको जान के हैरानी होगी कि ये गाय एक दिन में पचास से अस्सी लीटर तक दूध दे सकती है। भारत के अलावा ऐसे कई सारे देश हैं जहां पे इस गाय की काफी ज्यादा डिमांड है। गाय के इस नस्ल की थन बड़ी होती है और ये ज्यादातर लाल रंग की होती हैं। अब हम आपको मिलवाते हैं साहिवाल गाय से। दोस्तों, ये गाय की एक देसी नस्ल है जो कि ज्यादातर पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, बिहार और मध्य प्रदेश में पाई जाती है। इनकी पहचान होती है ढीली चमड़ी, छोटा सिर और छोटा सींग। साथ ही साथ शरीर के हिसाब से इनकी टांगे भी छोटी होती हैं, पर इनका थन आम गायों के मुकाबले काफी बड़ा होता है। यही कारण है कि ये एक दिन में 10 से 15 लीटर तक दूध दे देती है। नर साहिवाल के पीठ पे बड़ा कुबड़ होता है और इनकी ऊंचाई 136 सेंटीमीटर होती है। साथ ही साथ इनका वजन 450 किलोग्राम से लेके 500 किलोग्राम तक होता है। ये विदेशी गायों के मुकाबले दूध कम देती है, लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि भारत में इनकी संख्या इतनी ज्यादा नहीं है जितनी की होनी चाहिए। यही कारण है कि कई सारे भारतीय वैज्ञानिक इनकी संख्या बढ़ाने पे जोर दे रहे हैं। वैज्ञानिक ब्रीडिंग के जरिए देसी गाय की नस्ल को सुधार कर उन्हें साहिवाल में बदल रहे हैं, जिसके बाद देसी गाय की पांचवी पीढ़ी साहिवाल गाय में बदल जाएगी। अगर साहिवाल गाय एक बार माँ बनती है तो उसके अगले दस महीनों तक ये दूध देती रहती है। इसीलिए दूध का कारोबार करने वाले लोग साहिवाल नस्ल काफी ज्यादा पसंद करते हैं। लाल सिंधी गाय, इस नस्ल का मूल स्थान पाकिस्तान का सिंध माना जाता है। वहीं भारत में ये गाय उड़ीसा, तमिलनाडु, बिहार और केरल में पाई जाती है। अगर इनकी शारीरिक बनावट की बात करें तो इनका रंग गहरा लाल होता है, सिर चौड़ा होता है और छोटी सींग होती है। साथ ही साथ लंबी पूंछ इनकी पहचान है। लाल सिंधी नर का वजन 450 किलोग्राम होता है, वहीं मादा का वजन 320 किलोग्राम होता है। एक बार बच्चा पैदा करने के बाद ये अगले 12 महीनों तक दूध देती रहती है। लाल सिंधी गाय एक साल में 2000 से 3000 लीटर तक दूध देती है। दूध उत्पादन के लिए ये गाय बांग्लादेश, पाकिस्तान और इंडिया में भी फेमस है। राठी गाय, दोस्तों ये गाय राजस्थान के कुछ इलाकों में बहुत प्रसिद्ध है और आजकल इस नस्ल को गुजरात में भी पाला जा रहा है। इस गाय का मूल स्थान बीकानेर, गंगानगर और हनुमानगढ़ माना जाता है। अगर इनकी शारीरिक बनावट की बात करें तो इनका रंग गहरा लाल होता है। साथ ही साथ इनके शरीर पे सफेद धब्बे होते हैं। इनकी सींग छोटी होती है और पूंछ लंबी होती है। एक नर राठी गाय का वजन 500 किलोग्राम होता है, वहीं मादा का वजन 300 से 350 किलोग्राम होता है। राठी गाय हर 14 से 15 महीनों के बाद माँ बनती है। अगर इनके दूध की बात करें तो ये एक साल में 2000 से 2500 लीटर तक दूध दे देती हैं। इनकी सबसे खास बात यह है कि ये राजस्थान के ऐसे एरिया में पाई जाती हैं जहाँ पे पानी कम होता है। उसके बावजूद भी एक दिन में 20 लीटर दूध देना बहुत बड़ी बात होती है। हरियाणवी गाय, दोस्तों ये गाय सफेद रंग की होती है। ये हरियाणा में सबसे ज्यादा पाई जाती है।
गाय की ये नस्ल एक साल में 2500 लीटर तक दूध देती है। इस गाय का इस्तेमाल दूध और खेती दोनों के लिए किया जाता है। इस गाय का बैल खेती के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है और सबसे अच्छा भी माना जाता है। कंकरीज। दोस्तों, गाय की ये नस्ल गुजरात में पाई जाती है। अगर इनकी शारीरिक बनावट की बात करें तो ये काफी बड़ी होती हैं। ये भारत की सबसे भारी भरकम गायों में से एक होती हैं। अगर इनके रंग की बात करें तो इनका रंग सफेद और ग्रे होता है और इनके बछड़ों का रंग हल्का लाल होता है, जो कि कुछ महीनों के बाद बदल जाता है। इनके शरीर पे कुबड़ भी होता है, जो कि आम गायों के मुकाबले थोड़ा बड़ा होता है। इनके शरीर के आगे और पीछे का हिस्सा काले रंग का होता है और इनके कान भी बड़े होते हैं। इनकी चमड़ी ढीली होती है, जो कि इन्हें काफी खूबसूरत बनाती है। इनके नर का वजन 500 से लेके साढ़े पाँच सौ किलोग्राम तक होता है, जबकि मादा में वजन 300 से लेके साढ़े तीन सौ किलोग्राम तक होता है। नर का इस्तेमाल खास तौर पे कृषि के लिए किया जाता है। इनके बच्चा पैदा करने की उम्र 45 से लेके 55 महीने होती है और जब ये एक बार बच्चा पैदा करती हैं तो अगले 10 महीनों तक दूध देती हैं। गाय की ये नस्ल एक दिन में तकरीबन 18 लीटर तक दूध देती है। इनकी सबसे खास बात यह है कि ये हर तरह के मौसम में रह लेती हैं। हाल ही में ही ब्राजील में इसी नस्ल की एक गाय थी जिसने एक दिन में 55 लीटर दूध दिया, जो कि अब तक का एक रिकॉर्ड है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।